Question number 70, what should nursing care for an infant after surgical repair of cleft lip? Cleft lip की सर्जिकल रिपेयर किया गया है, उसके बाद बच्चे को किस चीज़ से बचाना है, याद रखना बच्चे, अगर क्लेफ्ट लिप के लिए सर्जरी की गई है तो उसके बाद वहाँ पर सूचर्स लगाए जाते हैं, और ध्यान रखें बच्चे को रोने से बचाना है, प्रिवेंट क्राइंग। अगर बच्चा रोएगा तो लिप जो होंगे वो स्ट्रेच होंगे, जिसकी वजह से सूचर्स पर दबाव पड़ेगा, और हमें चाहिए कि सूचर्स पर दबाव ना पड़े, इसलिए बच्चे को रोने से बचाना हमारी पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पहली प्रायोरिटी है क्लेफ्ट लिप की सर्जरी के बाद, ध्यान रखना। ये देखिए बच्चे, ये है क्लेफ्ट लिप। जब इसकी सर्जरी करी जाती है तो उसके बाद बच्चे को प्रिवेंट करना है फ्रॉम क्राइंग, ताकि सूचर्स पर दबाव ना पड़े और उन सूचर्स का डिसरप्शन ना हो। और काफ़ी बार ये इमेज आपसे पूछी जाती है, क्लेफ्ट लिप की सर्जरी के बाद इस डिवाइस को क्या कहते हैं, इसको कहते हैं लोगन्स बाउ। ध्यान से देखिए बच्चे, इसे लोगन बाउ कहते हैं। ये किस लिए दिया जाता है? ये इसलिए लगाया जाता है ताकि जो सूचर लगे हैं बीच में उनका डिसरप्शन ना हो, जब बच्चा रोए तो उस पर प्रेशर ना पड़े। ठीक है, तो आज के बाद कभी भी इस तरीके की इमेज आपसे एग्जाम में पूछी जाएगी तो उसका आंसर क्या होगा, ये लोगन बाउ है, L O G A N B O W, Logan bow, ये देख लीजिए। ठीक है, सर्जरी के बाद लगाया जाता है ताकि सूचर्स पर प्रेशर ना पड़े। तो लोगन बाउ भी ध्यान रखिएगा क्लेफ्ट लिप की सर्जरी के बाद। और पहली प्रायोरिटी क्या होगी, क्राइंग से प्रिवेंट करेंगे। Next question number 71, a nurse who is caring for an infant with cleft lip. एक इन्फेंट है क्लेफ्ट लिप के साथ, उसको नर्स केयर दे रही है। Concerned about preventing a infection, why does the cleft lip predisposes the infant to infection? Cleft lip से इन्फेक्शन क्यों हो सकता है? मेरी बात सुनो, जिस भी बच्चे को क्लेफ्ट लिप होता है वो जब सांस लेता है तो बच्चे किस रास्ते लेता है? मुंह के रास्ते। वो माउथ के रास्ते सांस लेता है, जिसकी वजह से मुंह के अंदर की जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है वो पूरी ड्राई हो जाती है और क्रैक हो जाती है, ड्राई और क्रैक्ड हो जाती है मुंह की म्यूकस मेम्ब्रेन, जिस वजह से इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है, इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। क्लेफ्ट लिप वाले व्यक्ति मुंह से सांस लेता है बच्चा, जिसकी वजह से ड्राई और क्रैक्ड हो जाती है म्यूकस मेम्ब्रेन, उसकी वजह से इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। तो हम क्या बताएंगे क्यों ये हो रहा है, क्लेफ्ट लिप वाले बच्चे में इन्फेक्शन का खतरा ज़्यादा क्यों होता है? क्योंकि माउथ ब्रीदिंग की वजह से ड्राई हो जाती है oropharyngeal mucous membrane, oropharyngeal mucous membrane dry हो जाती है माउथ ब्रीदिंग की वजह से, और बाद में वो क्रैक हो जाती है, ड्राई हो जाती है और उसकी वजह से इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ जाता है। ध्यान रखेंगे। Next question.
Question number 72, what should a nurse use to feed an infant born with unilateral cleft lip and cleft palate? उस बच्चे को जिसको क्लेफ्ट लिप और क्लेफ्ट पैलेट है उसको दूध किस, किस तरीके से पिलाया जाता है, ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। उसको फीडिंग कैसे देते हैं उस बच्चे को जिसको क्लेफ्ट लिप और क्लेफ्ट पैलेट है। एक ही आंसर है, रबर टिप्ड सिरिंज। एक नॉर्मल सिरिंज होती है, उसके आगे बच्चे रबर टिप्ड होता है। इमेज देखिए, ये देखिए, ये नॉर्मल सिरिंज है और उसके आगे आपने रबर लगाया, तो रबर टिप्ड सिरिंज का यूज़ किया जाता है उस बच्चे को दूध पिलाने के लिए जिसको क्लेफ्ट लिप और क्लेफ्ट पैलेट है, ध्यान रखिएगा इस तरीके से, ठीक है। सिरिंज होती है, उसके आगे रबर टिप होती है लगी हुई। तो आंसर क्या आ जाएगा, क्लेफ्ट लिप और क्लेफ्ट पैलेट में रबर टिप्ड सिरिंज का यूज़ किया जाता है बच्चे को फीड देने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 73 इंपॉर्टेंट है। A nurse of an 11-month-old infant who have cleft palate ask the nurse why it is recommended that closure of palate should be done before age of 2. How should the nurse respond? एक माँ जिसके बच्चे को क्लेफ्ट पैलेट है वो नर्स से पूछ रही है कि ये क्यों ज़रूरी है कि 2 साल से पहले क्लेफ्ट पैलेट की सर्जरी कर दी जाए, क्लेफ्ट पैलेट की सर्जरी कर दी जाए। तो नर्स उसे क्यों बताएगी कि क्यों 2 साल से पहले क्लेफ्ट पैलेट की सर्जरी करना ज़रूरी है। तो इस इमेज में देखिए बच्चे, यहाँ पर आपको क्लेफ्ट पैलेट बच्चे में होता हुआ नज़र आ रहा होगा, क्लेफ्ट पैलेट, ठीक है, ये क्लेफ्ट लिप है और ये क्लेफ्ट पैलेट है। तो बच्चे जब किसी बच्चे को क्लेफ्ट पैलेट होता है तो उस बच्चे को सबसे दिक्कत आती है बोलने में, क्योंकि बोलने के लिए हमें किस चीज़ की ज़रूरत होती है, एयर फ्लो की, और उस बच्चे की एयर फ्लो कंट्रोल्ड नहीं होती है, इसीलिए जिस बच्चे को क्लेफ्ट पैलेट है वो अच्छे से बोल नहीं पाएगा। तो कभी भी अगर हमें सर्जरी करनी है क्लेफ्ट पैलेट की तो 2 साल से पहले कर दें, क्योंकि 2 साल के बाद बच्चा धीरे-धीरे बोलना चालू करता है, उससे पहले हमें सर्जरी कर देनी है। तो इस क्वेश्चन का यही आंसर होगा कि 2 साल से पहले सर्जरी करने को क्यों बोलेंगे, क्योंकि हम बोलेंगे surgery should be performed before your child start to use faulty speech pattern. इससे पहले कि आपका बच्चा फॉल्टी स्पीच यानी अच्छे से बोल ना पाए, उससे पहले ही हमको उसकी क्या कर देनी है, सर्जरी कर देनी है। इसलिए 2 साल से पहले हम क्लेफ्ट पैलेट की सर्जरी कर देते हैं ताकि स्पीच में कोई भी गड़बड़ी ना हो बच्चे की। Next question number 75, an infant with hypertrophic pyloric stenosis. एक इन्फेंट में क्या देखा जा रहा है, Hypertrophic pyloric stenosis is admitted to the pediatric unit. What does the nurse expect when palpating the infant abdomen? जब वो इन्फेंट के एब्डोमेन को पाल्पेट करेगी तो क्या देखने को मिलेगा? बच्चे याद है पाइलोरिक स्टेनोसिस का सबसे मेन साइन क्या होता है? Olive shape mass in the right upper quadrant. Right upper quadrant में आपको ऑलिव शेप मास्क नजर आता है, यही पाइलोरिक स्टेनोसिस का सबसे इंपॉर्टेंट साइन एंड सिम्टम होता है और ये काफ़ी बार एग्जाम से पूछा भी जाता है, तो ध्यान रखिएगा। Olive shape mass right upper quadrant में किस डिजीज में पाया जाता है? Pyloric stenosis. तो ये देखिए बच्चे, पाइलोरिक स्टेनोसिस में यहाँ पर आपको मास्क ज़्यादा नज़र आएगा, जिसमें ऑलिव शेप मास्क इसका एक बहुत प्रोमिनेंट सिम्टम है। और अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करें तो पाइलोरिक स्टेनोसिस में नॉन बीलियस वॉमिटिंग होती है, ये बात ध्यान रखना बच्चे। क्वेश्चन आता है कैसी वॉमिटिंग होती है? नॉन बीलियस, बीली यानी कि बीलियस वॉमिटिंग नहीं होती है, नॉन बीलियस वॉमिटिंग होती है। सेकंड, प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग देखने को मिलती है पाइलोरिक स्टेनोसिस में, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। डिहाइड्रेशन देखने को मिलता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। और देखते हैं यहाँ पर क्या लक्षण बताए गए। Forceful vomiting, projectile vomiting, weight loss होना क्योंकि बार बार वॉमिटिंग होती है, परसिस्टेंट हंगर, उसे बार बार भूख लगती है, लिथार्जिक कॉन्स्टिपेशन। लेकिन प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग और ऑलिव शेप मास्क ये सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चे। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, एक तो ऑलिव शेप मास्क का दिखना और दूसरा visible of gastric peristalsis from left upper quadrant to epigastrium. Left से राइट की तरफ अगर आपको गैस्ट्रिक पेरिस्टालसिस होता हुआ नजर आएगा तो समझ जाइए उस व्यक्ति को पाइलोरिक स्टेनोसिस है। तो पाइलोरिक स्टेनोसिस में आपको क्या देखने को मिलता है? एक तो प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग देखने को मिल रही है, ये याद रखिएगा। एक ऑलिव शेप मास्क दिख रहा है, ये याद रखिएगा। एक बच्चे को बहुत ज़्यादा non bilious vomiting, non bilious vomiting देखने को मिलती है, एक तो ये याद रखिएगा। एक याद रखिएगा कि पाइलोरिक स्टेनोसिस वाले बच्चे में सब में पेरिस्टालसिस राइट टू लेफ्ट होती है, राइट से लेके लेफ्ट में जाती है सब में, लेकिन इस बच्चे में जो पेरिस्टालसिस होती है वो लेफ्ट से राइट की तरफ आती है, ये ध्यान रखना। तो काफ़ी बार डायरेक्ट, डायरेक्ट पूछ जा, पूछ लेता है कि एक बच्चे की जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है वो लेफ्ट से राइट की तरफ आ रही है, उस बच्चे को क्या है? उस बच्चे को है पाइलोरिक स्टेनोसिस। पेरिस्टालसिस का, पेरिस्टालसिस का लेफ्ट से, लेफ्ट से कहाँ की तरफ जाना? राइट की तरफ जाना।
पाइलोरिक स्टेनोसिस को दर्शाता है। Olive shape mass, projectile vomiting, non bilious vomiting, ये सारे इससे प्रश्न बनते हैं। और क्योंकि बार बार इस बच्चे को वॉमिटिंग हो रही है तो इस बच्चे में मेटाबॉलिक एल्कलोसिस भी हो जाता है बच्चे, याद रखना, मेटाबॉलिक एल्कलोसिस, क्योंकि गैस्ट्रिक कंटेंट बाहर जा रहा है, एसिड बाहर जा रहा है, तो बच्चे को हो जाता है एल्कलोसिस। वॉमिटिंग से होता है मेटाबॉलिक एल्कलोसिस। लेफ्ट से राइट की तरफ पेरिस्टालसिस का जाना, olive shape mass, projectile vomiting, non bilious vomiting, ठीक है। और एक और क्वेश्चन यहाँ पर बनता है कि इसके लिए कौन सा प्रोसीजर किया जाता है पाइलोरिक स्टेनोसिस के लिए, तो हम करते हैं रैमस्टेड प्रोसीजर। रैमस्टेड प्रोसीजर किया जाता है इसके लिए, रैमस्टेड प्रोसीजर, ठीक है। और एक और चीज़ करी जाती है जिसे हम कहते हैं पाइलोरोमायोटॉमी। पाइलोरोमायोटॉमी उसी को दूसरे नाम से क्या जाना जाता है, रैमस्टेड प्रोसीजर। तो ये है बच्चे पाइलोरोमायोटॉमी, इस ओपनिंग को वाइड कर देते हैं, इसी को रैमस्टेड प्रोसीजर भी कहा जाता है। Next question number 76, A nurse is caring for an infant with a tentative diagnosis of hyperpyloric stenosis. एक इन्फेंट में हाइपरट्रॉफिक पाइलोरिक स्टेनोसिस देखा जा रहा है इन्फेंट में। What is the most important for the nurse to assess? क्या सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ नर्स असेस करेगी? याद रखना बच्चे, पाइलोरिक स्टेनोसिस वाले बच्चे को बार बार प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग होती है और इतनी ज़्यादा वॉमिटिंग होने की वजह से इस बच्चे में बहुत ज़्यादा रिस्क हो जाता है डिहाइड्रेशन का। तो एक क्वेश्चन आता है कि पाइलोरिक स्टेनोसिस के बच्चे को किस चीज़ से बचाने की कोशिश करेंगे? डिहाइड्रेशन से। तो हम किस चीज़ के साइन के लिए देखेंगे? साइन ऑफ डिहाइड्रेशन, क्योंकि हम जानते हैं कि बच्चे में बार बार प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग हो रही है, जिसकी वजह से बच्चे में क्या हो सकता है, डिहाइड्रेशन हो सकता है। इसलिए प्रोजेक्टाइल वॉमिट, इसीलिए पाइलोरिक स्टेनोसिस के बच्चे को डिहाइड्रेशन के लक्षणों के लिए आपको देखना है as a nurse. Important question है, ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 77, ये कह रहा है surgery to correct hypertrophic pyloric stenosis is performed. Hypertrophic pyloric stenosis के लिए सर्जरी करी है, जिसे रेमस्टेड प्रोसीजर या फिर पाइलोरोमायोटॉमी भी कहते हैं। 3 वीक ओल्ड इन्फेंट में who had been formula fed, जिसको सर्जरी से पहले फार्मूला फीडिंग दी जा रही थी। Which post operative feeding order is appropriate. Operation के बाद उसको कैसी फीडिंग दी जाएगी? याद रखें, आपको पता है हम ऑपरेशन के दौरान किसका यूज़ करते हैं, एनेस्थीसिया वगैरह का यूज़ करते हैं। तो ऑपरेशन के चार से छः घंटे तो आपको व्यक्ति को एनपीओ रखना है, बच्चे को एनपीओ रखना है चार से छः घंटा। लेकिन चौबीस घंटे के बाद यानी ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद आप नॉर्मला, नॉर्मल जो फार्मूला फीड दे रहे थे, जो नॉर्मल आप फार्मूला फीडिंग दे रहे थे वो कंटिन्यू कर सकते हो, ये उनको बताना है। ठीक है, तो इनिशियली चार छः घंटे में वैसे आप पेशेंट को एनपीओ रखते हो और आप फीडिंग दे सकते हो ग्लूकोज एंड इलेक्ट्रोलाइट्स का उसके बाद, लेकिन चौबीस घंटे के बाद आप वापस से नॉर्मल फार्मूला फीडिंग स्टार्ट कर सकते हो। ठीक है, तो हम कहेंगे regular formula feeding within twenty four after surgery. Sorry बच्चे, चौबीस घंटे से पहले, पहले चार छः घंटे तक एनपीओ रहते हैं, फिर चौबीस घंटे से पहले आप फार्मूला फीडिंग स्टार्ट कर सकते हो, ये बात याद रखिएगा। मैं ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद मैंने शायद बोला ट्वेंटी फोर आवर्स से पहले आप फार्मूला फीडिंग स्टार्ट कर सकते हो। Question number seventy eight, corrective surgery of hypertrophic pyloric stenosis. Pyloric stenosis की करेक्टिव सर्जरी चल रही है and the infant is return to the paediatric unit and IV infusion in place, और बच्चे को आईवी लगा हुआ है। What is the priority nursing action? सबसे प्रायोरिटी NURSING एक्शन क्या? अगर बच्चे को आईवी लगा हुआ है तो जाहिर सी बात है बच्चे आईवी साइट को देखना हमारी प्रायोरिटी है। असेस करेंगे आईवी साइट को कि वहाँ पर इनफिल्ट्रेशन ना हो जाए। ठीक है, और हमने पढ़ा था कि फेलेबाइटिस होता था तो वहाँ पर वार्म हो जाता था एंड एडिमा हो जाता था, और अगर इनफिल्ट्रेशन होता है तो वहाँ पर कूलनेस हो जाती है और कूलनेस के साथ एडिमा देखने को मिलता है। तो जिस बच्चे का आईवी इन्फ्यूजन लगा हुआ है उस बच्चे की आईवी साइट को असेस करना नर्स की पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Next question number seventy nine, an infant had corrective surgery of hypertrophic pyloric stenosis. Pyloric stenosis की करेक्टिव सर्जरी की गई है इन्फेंट में। What should the nurse teach a parent to do immediately after feeding? Feeding के एकदम ही बाद क्या करें पेशेंट को ताकि वॉमिटिंग कम हो? तो फीडिंग के बाद अगर आपकी सर्जरी करी गई है पाइलोरिक स्टेनोसिस के बच्चे की तो उसको इन्फेंट सीट पे बैठाना है। Place the infant in infant seat. इससे क्या होगा बच्चे, अगर आप उसके हेड को एलिवेट कर दोगे, ठीक है, एलिवेटेड पोजीशन जो होता है उसकी वजह से वॉमिटिंग कम होती है। क्यों? क्योंकि ग्रेविटी की वजह से सारा जो कंटेंट है स्टमक का वो नीचे जाएगा और उसकी वजह से वॉमिटिंग का खतरा कम होगा। ठीक है, तो जीईआरडी में भी अपराइट पोजीशन दी जाती है, आईसीपी जिसका बड़ा होता है उसमें भी अपराइट पोजीशन दी जाती है, जिसका क्रेनियोटॉमी वगैरह होता है उसमें भी अपराइट पोजीशन दी जाती है, जिसके नेक की कोई भी सर्जरी हो उसमें भी अपराइट पोजीशन दी जाती है। और पाइलोरिक, और हाँ एक और डंपिंग सिंड्रोम में आप नहीं देते हो अपराइट पोजीशन, आप पेशेंट को फ्लैट लेटाते हो ताकि जल्दी खाली ना हो, ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और पाइलोरिक स्टेनोसिस के सर्जरी के बाद भी आप उसको एलिवेट करोगे हेड को ताकि ग्रेविटी की वजह से कंटेंट नीचे आए और वॉमिटिंग का खतरा कम हो। Next Question number 80, a newborn with anorectal anomaly had anoplasty performed. एक बच्चे को एनोरेक्टल एनोमली है, उसका एनोप्लास्टी किया गया है। 2 week follow up visit, a series of anal dilation are begin. Anal dilation किया जा रहा है। What should the nurse recommend to the parents to help prevent infant from become constipated? कैसे हम इन्फेंट को कॉन्स्टिपेशन से बचा सकते हैं, कैसे हम इन्फेंट को कॉन्स्टिपेशन से बचा सकते हैं? तो आंसर क्या सही जाएगा बच्चे? कॉन्स्टिपेशन से बचाने के लिए कोशिश करो उसको ब्रेस्ट फीडिंग कराई जाए, ज़्यादा से ज़्यादा आप ब्रेस्ट फीडिंग कराओ, क्योंकि ब्रेस्ट फीडिंग में एक लैक्सेटिव इफेक्ट होता है, लैक्सेटिव इफेक्ट होता है जो कि बच्चे को कॉन्स्टिपेशन से बचाएगा, जो कि बच्चे को कॉन्स्टिपेशन से बचाएगा। ठीक है, तो ब्रेस्ट फीडिंग कराना चाहिए अगर कॉन्स्टिपेशन से बचाना है तो। Next question number 81, a nurse is caring for a infant with phenylketonuria. बच्चे फिनाइल कीटोन्यूरिया आपने पढ़ा होगा, फिनाइल कीटोन्यूरिया एक इनबॉर्न डिजीज होती है जिसमें फिनाइल एलेनाइन, फिनाइल एलेनाइन का लेवल ब्लड में काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि उसका मेटाबॉलिज्म नहीं होता है। अब अगर फिनाइल एलेनाइन का लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है तो धीरे-धीरे जब ये लेवल बढ़ता है ना ब्लड में बच्चे, ये ब्रेन में पहुंचता है और फिर ये करवाता है बच्चे का मेंटल रिटार्डेशन। बच्चे में देखने को मिलता है मेंटल रिटार्डेशन। तो होता क्या है फिनाइल कीटोन्यूरिया में, फिनाइल एलेनाइन को एक एंजाइम तोड़ता है और वो जो एंजाइम है उसका नाम है फिनाइल एलेनाइन हाइड्रोक्सिलेज, लेकिन वो एंजाइम इस डिजीज़ में, इस बच्चे में एब्सेंट होता है, जिसकी वजह से फिनाइल एलेनाइन टूटता नहीं है और उसका लेवल ब्लड में काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब जब उसका लेवल ब्लड में बढ़ता है वो ब्रेन में जाता है और बच्चे में क्या कॉज करता है, मेंटल रिटार्डेशन। तो what diet should the nurse anticipate will be ordered by the health care provider, कौन सी डाइट उसको दी जाएगी? याद रखना बच्चे, उसको लो फिनाइल एलेनाइन डाइट दी जाती है। उसको फिनाइल एलेनाइन देंगे तो सही, क्योंकि फिनाइल एलेनाइन एक एसेंशियल अमीनो एसिड है, इसीलिए ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही फिनाइल एलेनाइन बंद कर देंगे, नहीं, एसेंशियल अमीनो एसिड होता है, एसेंशियल अमाइनो एसिड होता है, इसीलिए उसको कम देंगे फिनाइल एलेनाइन, पर देंगे ज़रूर। इसीलिए इसका आंसर जाता है लो फिनाइल एलेनाइन डाइट, ताकि बच्चे के अच्छे से ग्रोथ भी हो। तो ये फिनाइल एलेनाइन फ्री जो डाइट है ये गलत है बच्चे, लो फिनाइल एलेनाइन डाइट देते हैं ताकि बच्चे में फिनाइल एलेनाइन का लेवल ना बढ़े और उससे उसको मेंटल रिटार्डेशन ना हो। और ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि फिनाइल, फिनाइल कीटोन्यूरिया का बच्चे को किस चीज़ का रिस्क होता है, मेंटल रिटार्डेशन का। चलिए नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 82 क्या कह रहा है? What should the nurse include in teaching plan for parents of an infant diagnosed with phenylketonuria? अगर एक इन्फेंट को डायग्नोज किया गया है फिनाइल कीटोन्यूरिया से, तो क्या टीचिंग प्लान पेरेंट्स को बताएगी नर्स? हम पेरेंट्स को बताएँगे कि अगर फिटो, फिनाइल कीटोन्यूरिया को आपने ट्रीट नहीं किया, अगर इसका आपने ट्रीटमेंट नहीं लिया, तो बाद में बच्चे को हो सकता है मेंटल रिटार्डेशन। ये बात ध्यान रखिएगा, मेंटल रिटार्डेशन हो सकता है बच्चे में। तो इसका आंसर क्या जाएगा? Mental retardation occur if phenylketonuria is untreated. अगर अनट्रीटेड रह गया तो आपको मेंटल रिटार्डेशन हो सकता है बच्चे को। ठीक है, ये है जाएगा इसका option number first. Next question number 83, the parent of newborn with phenylketonuria need help and support in adhering specific dietary restriction. क्या स्पेसिफिक डाइटरी रेस्ट्रिक्शन रहेंगे उस बच्चे के लिए जिसको फिनाइल कीटोन्यूरिया है? They ask the nurse how long will our child have to be on this diet. Answer क्या जाएगा? कौन सी डाइट देते हैं, मैं आपको पहले भी पढ़ा चुका हूँ, लो phenyl, phenyl alanine, low phenyl alanine diet बच्चे को दी जाती है और पूरी ज़िंदगी दी जाती है बच्चे, life long low phenyl alanine diet दी जाएगी ताकि फिनाइल एलेनाइन का लेवल और ज़्यादा ब्लड में ना बढ़े। तो इसका आंसर क्या जाएगा? This is life long problem. एक तो ये लाइफ लॉन्ग प्रॉब्लम है and it is recommended that dietary instruction must be continued. और यह रिकमेंड किया जाता है कि आपको डाइटरी इंस्ट्रक्शन जो बताई गई है वो कंटिन्यू करनी है लाइफ टाइम, और वो कौन सी है कि आपको लो फिनाइल एलेनाइन डाइट लेनी है ज़िंदगी भर। Question number 84, a nurse plan to discuss childhood nutrition with a group of parent whose children have Down syndrome. Down syndrome देखने को मिल रहा है। In an attempt to minimise a common nutritional problem, what problem should be addressed? क्या आपको कौन सी प्रॉब्लम एड्रेस करनी है उस बच्चे में जिसमें डाउन सिंड्रोम है? तो ध्यान रखें, डाउन सिंड्रोम के बच्चे में सबसे ज़्यादा जो देखा जाता है वो देखा जाता है ओबिसिटी। सबसे ज़्यादा ओबिसिटी देखी जाती है डाउन सिंड्रोम के बच्चे में, क्योंकि इनका कैलोरी इंटेक बहुत ज़्यादा होता है, कैलोरिक इंटेक काफ़ी ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से इनमें ओबिसिटी देखने को मिलती है। Next question number 85, a nurse is caring for a 3 month old infant whose abdomen is distended, उसका एब्डोमेन डिस्टेंडेड है, and whose vomitus is bile stained, और बाइल स्टेन्ड वॉमिटिंग आ रही है, और नर्स सस्पेक्ट कर रही है कि इसको इंटेस्टिनल ऑब्स्ट्रक्शन है। तो क्या लक्षण होंगे, क्या साइन एंड सिम्टम होंगे इंटेस्टिनल ऑब्स्ट्रक्शन के? तो इंटेस्टिनल ऑब्स्ट्रक्शन में एक आपको पैरोक्सिमल पेन देखने को मिलता है, क्योंकि पेरिस्टालसिस नहीं हो रहा है अच्छे से बच्चे, उसकी वजह से आपको पैरोक्सिमल पेन देखने को मिलता है, और दूसरा ग्रंटिंग रेस्पिरेशन देखने को मिलता है।
ग्रंटिंग रेस्पिरेशन क्यों? क्योंकि इंटेस्टिनल ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से डायफ्राम ऊपर की तरफ पुश होता है, डायफ्राम ऊपर की तरफ पुश होगा और इसीलिए उस बच्चे में देखने को मिलेगा पैरोक्सिमल पेन और ग्रंटिंग रेस्पिरेशन। ग्रंटिंग रेस्पिरेशन तब देखी जाती है बच्चों में जब रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होता है बच्चों में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, ग्रंटिंग रेस्पिरेशन का होना एक चिंतित बात है क्योंकि यह रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस को दर्शाता है। Next question number 86, a nurse is discussing the care of an infant with colic with the parents. Colic क्या होते हैं बच्चे? कॉलिक जो पेन होता है ना, जब भी आपके इंटेस्टाइन में ऑब्स्ट्रक्शन होगा, इंटेस्टिनल ऑब्स्ट्रक्शन में ऑब्स्ट्रक्शन, इंटेस्टिनल ऑब्स्ट्रक्शन या इंटेस्टाइन में ब्लॉकेज की वजह से जो आपको पेनफुल क्रैम्प्स आते हैं, पेनफुल क्रैम्प्स जो देखने को मिलते हैं, उन्हीं को कहा जाता है कॉलिक। इंटेस्टिनल ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से जो पेनफुल क्रैम्प्स आते हैं उन्हें कॉलिक कहते हैं। तो नर्स डिस्कस कर रही है कॉलिक विद पेरेंट्स इन्फेंट के लिए। What should the nurse explain cause of colicky behaviour? जो कॉल्की बिहेवियर होता है या कॉल्की पेन होता है या कॉलिक पेन होता है वो किसकी वजह से होता है? एकमात्र आंसर जाएगा पैरोक्सिमल एब्डोमिनल पेन। यह एक एब्डोमिनल पेन है जो किस वजह से होता है? ज़्यादातर इंटेस्टिनल ऑब्स्ट्रक्शन या इंटेस्टाइन ब्लॉक हो चुकी है, ऑब्स्ट्रक्शन हो चुका है, इंटेस्टिनल ऑब्स्ट्रक्शन में देखा जाता है कॉलिक पेन, ठीक है, ध्यान रखिएगा। पेनफुल क्रैम्प्स होते हैं। Question number 87, Uh, 1 month old infant is admitted in the pediatric unit with tentative diagnosis of Hirschsprung disease. एक व्यक्-, बच्चे में टेंटेटिव डायग्नोसिस किसका दिख रहा है? हिर्शस्प्रंग डिजीज का, जिसे कंजेनाइटल एगैंग्लियोनिक मेगाकोलन भी बोला जाता है। What procedure should the nurse expect to use in confirm the diagnosis? अगर किसी को हिर्शस्प्रंग डिजीज है तो उसका डायग्नोसिस कंफर्म करने के लिए हम क्या करते हैं? पहले इमेज देखिए। तो हिर्शस्प्रंग डिजीज में क्या होता है बच्चे, देखिए ये नॉर्मल इंटेस्टाइन है जिसमें चारों तरफ आपको क्या नज़र आ रहे हैं, गैंग्लियोनिक सेल्स नज़र आ रही हैं, ये नर्व फाइबर। लेकिन हिर्शस्प्रंग डिजीज में क्या होता है, ये नर्व फाइबर कुछ पार्ट में एब्सेंट होते हैं, एब्सेंस ऑफ गैंग्लियोनिक सेल्स। देखिए गैंग्लियोनिक नर्व फाइबर यहाँ पर एब्सेंट है, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको नज़र आएगा पेरिस्टालसिस नहीं होगी, पेरिस्टालसिस नहीं होगी तो उससे पहले वाला कोलोन आपको मेगा कोलोन बनता हुआ नज़र आएगा, यानी यहाँ पर जो स्टूल होगा वो जमा होगा क्योंकि इसके आगे तो पेरिस्टालसिस है ही नहीं। आमतौर पर ऐसे बच्चे जब पैदा होते हैं तो वो पहले 24 घंटे तक मेकोनियम पास नहीं करते हैं और हम समझ जाते हैं कि ये पहले 24 घंटे तक अगर मेकोनियम पास नहीं कर रहा है तो समझ जाओ इस बच्चे को क्या है, हिर्शस्प्रंग डिजीज़ है, ठीक है। तो इस बच्चे का अगर आपको डायग्नोसिस बनाना है तो इस हिस्से का, इस हिस्से का आप क्या करोगे बच्चे, बायोप्सी लोगे और उसको अंदर माइक्रोस्कोप में देखोगे कि वहाँ पर नर्व फाइबर प्रेजेंट है या नहीं। अगर वहाँ पर गैंग्लियोनिक नर्व फाइबर, ये, ये जो येलो लाइंस है, ये प्रेजेंट नहीं है तो आप समझ जाओगे इस बच्चे को क्या है, हिर्शस्प्रंग डिजीज। इसीलिए हिर्शस्प्रंग डिजीज वाले व्यक्ति में, बच्चे में हिर्शस्प्रंग डिजीज वाले बच्चे का हमेशा बायोप्सी, रेक्टल बायोप्सी लिया जाता है और बायोप्सी में देखा जाता है कि इस बच्चे का कंफर्मेटरी डायग्नोसिस बनाया जाता है कि इसमें गैंग्लियोनिक नर्व फाइबर है या नहीं। तो हिस्प्रंग डिजीज़ का डायग्नोसिस बनाने के लिए हम क्या देखेंगे, हम रेक्टल बायोप्सी देखेंगे और बायोप्सी में अंदर देखते हैं कि नर्व फाइबर है या नहीं। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बात करते हैं हिस्प्रंग डिजीज़ के बारे में। एक तो इसमें यह बात याद रखना कि फर्स्ट 24 आवर्स तक, पहले 24 घंटे तक पास नहीं करेगा मैकोनियम, बच्चा पहले 24 घंटे तक लेटरिन नहीं करेगा, समझ जाइए हिस्प्रंग डिजीज़ है। दूसरा और क्या इसमें देखने को मिलता है, इसमें रिबन लाइक स्टूल देखने को मिलता है, ये क्वेश्चन भी आता है, रिबन लाइक स्टूल, ठीक है। इसमें जो वॉमिटिंग होती है वो बीलियस वॉमिटिंग होती है बच्चे, बीलियस वॉमिटिंग होती है जो इसमें वॉमिटिंग आएगी क्योंकि वो लोअर जीआई से आ रही है, ठीक है। इसमें पैलेट लाइक स्टूल भी कहा जाता है, पैलेट लाइक स्टूल, इसको इसमें पैलेट लाइक स्टूल भी देखने को मिलता है। और इसी में देखने को मिलता है ब्लास्ट साइन, अगर आपको याद हो तो ब्लास्ट साइन, जिसमें रेक्टल एग्जामिनेशन के दौरान एकदम से खूब सारा स्टूल ब्लास्ट के साथ बाहर निकलता था, उसे कहते हैं ब्लास्ट साइन। ये भी किसमें देखने को मिलता है, Hirschsprung disease. Bilious vomiting, pellet like stool, ribbon like stool, पहले 24 घंटे में मैकोनियम का एब्सेंट होना और इसके लिए रेक्टल बायोप्सी का करना, इसका कन्फर्मेशन का पता करने के लिए रेक्टल बायोप्सी का करना, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि, अ, हिस्प्रंग डिजीज से बनते हैं, ठीक है। और इसमें जो पोर्शन अफेक्टेड होता है वो कौन सा होता है, रेक्टोसिग्मोइड कोलोन। ये जो रेक्टोसिग्मोइड कोलोन है ये सबसे कॉमनली अफेक्टेड होता है, ये क्वेश्चन भी आता है, तो पूछेगा सबसे कॉमनली कौन सा पार्ट अफेक्टेड है, रेक्टोसिग्मोइड कोलोन। चलिए next question number 88, a health care provider orders a tap water enema. एक टैप वाटर एनिमा के लिए ऑर्डर किया गया है जिसको हिस्प्रंग डिजीज है। Which rationale cause the nurse to question the order. इनमें से क्या कारण होगा कि हम कहेंगे कि टैप वाटर एनिमा ना दें उस बच्चे को जिसको हिस्प्रंग डिजीज है, क्योंकि बच्चे टैप वाटर एनिमा उसमें कर सकता है electrolyte imbalance, it could cause a fluid and electrolyte imbalance. क्योंकि टैप वाटर एनिमा क्या होता है, हाइपोटोनिक होता है नेचर में, कैसा होता है, हाइपोटोनिक होता है, और वह कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है। क्यों? क्योंकि बाउल से वो फ्लूइड क्या हो जाएगा, एब्जॉर्ब हो जाएगा बॉडी में, जिसकी वजह से बॉडी में जो इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस है और फ्लूइड बैलेंस है वो गड़बड़ा सकता है। इसीलिए कभी भी टैप वाटर एनिमा ना दें हिस-, हिस्प्रंग डिजीज़ के व्यक्ति में, वरना आपको इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस और फ्लूइड इम्बैलेंस बॉडी में होता हुआ नजर आएगा। नेक्स्ट, ये एक छोटा सा क्वेश्चन है बच्चे, question number 89। An order is written for isotonic enema to a 2 year old child. What is the maximum amount of fluid the nurse should administer without specific order for health care provider? बिना स्पेसिफिक ऑर्डर के एक 2 साल के बच्चे में कितना आइसोटोनिक एनिमा या कितना यानी फ्लूइड बच्चे में दे सकती है आइसोटोनिक एनिमा के तौर पर दो साल के बच्चे में बिना डॉक्टर के ऑर्डर के कितना? तो मैक्सिमम याद रखना 255 से 360 दे सकते हैं, 360 एमएल से ज़्यादा फ्लूइड हम नहीं दे सकते बच्चों में बिना ऑर्डर के। जब डॉक्टर इन्फॉर्म करेगा, ऑर्डर देगा तभी दे सकते हैं, क्योंकि बच्चों में बहुत कॉमनली हो जाता है इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस। इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस काफ़ी कॉमन होता है बच्चों में, ठीक है। तो 360 एम एल मैक्सिमम आप दे सकते हो, बस थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ऐसा इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। नेक्स्ट बढ़ते हैं question number 90, a five month old infant develop severe diarrhoea. बहुत ज़्यादा डायरिया हो रहा है पाँच महीने के बच्चे को और उसको इसीलिए आईवी फ्लूइड दिए जा रहे हैं। What rationale for nurse to closely monitor the IV flow rate? क्यों नर्स को क्लोजली आईवी फ्लो रेट को मॉनिटर करना चाहिए? बच्चे अगर किसी बच्चे को आईवी फ्लूइड दे रहे हो, अगर उसका आईवी फ्लो रेट ज़्यादा हो तो उसको ओवरलोड हो सकता है, सर्कुलेटरी ओवरलोड, इसीलिए उसको कार्डिक ओवरलोड से बचाने के लिए आप फ्लो रेट को देखोगे, क्योंकि अभी सिर्फ पाँच महीने का बच्चा है, इसलिए कार्डिक ओवरलोड ना हो जाए कहीं, इसीलिए फ्लो रेट को ध्यान से मॉनिटर करोगे, ठीक है। सिंपल से क्वेश्चन है, बस आपको थोड़ा थोड़ा ध्यान रखना है, इसमें कोई ऐसा इतना बड़ा पॉइंट निकल के सामने नहीं आ रहा है, बट एग्जाम्स में अगर पूछे जाए तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। Next question number 91, what is essential nursing action when caring for a young child with severe diarrhoea? अगर बच्चे में सीवियर डायरिया देखने को मिल रहा है तो सबसे बड़ी नर्सिंग एक्शन क्या होगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी? तो बच्चे ये याद रखिएगा कि अगर सीवियर डायरिया हो रहा है बच्चे में तो वेट लॉस होगा, तो आपको डेली वेट चेक करना सबसे मेन है। ये कहा जाता है कि एक लीटर पानी, एक लीटर पानी एक केजी के बराबर होता है, ठीक है। तो बच्चे का सेम कपड़ों में सेम टाइम पे वजन लिया जाता है रोज़ के रोज़, ताकि ये पता चल सके कि कितना फ्लूइड लॉस हुआ है डायरिया में, या फिर आपने आईवी लगाया है तो कितना फ्लूइड गेन हुआ है, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा कि कितना फ्लूइड लॉस हुआ है, कितना फ्लूइड गेन हुआ है, इसको अगर आपको सबसे अच्छा देखना है ना तो बेस्ट इंडिकेटर वेट होता है। बेस्ट इंडिकेटर क्या होता है? वेट होता है। इसीलिए जिस बच्चे को बहुत ज़्यादा डायरिया है उसका वजन नापते रहें डेली, ताकि आपको पता चल सके कि फ्लूइड बैलेंस कैसा चल रहा है। और यही रीज़न है बच्चे कि हम किडनी के पेशेंट में भी सबसे ज़्यादा क्या देखते हैं, डेली वेट चेक करते हैं किडनी के पेशेंट्स में भी, ठीक है। तो आंसर क्या जाएगा, take daily weight in a child जिसको सीवियर डायरिया है, ताकि फ्लूइड लॉस और गेन का हमें पता चल सके। Next question number 92, a nurse is caring for a infant whose vomiting is intractable. बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग एक बच्चे में देखने को मिल रही है, कौन सा कॉम्प्लिकेशन बच्चे में डेवलप हो सकता है मुझे बताइए। अगर वॉमिटिंग हो रही है तो ज़्यादातर वॉमिटिंग में स्टमक कंटेंट जाता है, यानी एच जाता है, यानी एसिड बॉडी से बाहर जाता है। और जब बॉडी, बॉडी से एसिड बाहर जाएगा तो शरीर में कौन सी कंडीशन हो जाएगी, एल्कलोसिस। इसीलिए वॉमिटिंग किस चीज़ को लीड कर सकता है, एल्कलोसिस। और याद रखना बच्चे, क्वेश्चन पूछता है डायरिया किस चीज़ को लीड कर सकता है, तो जो इंटेस्टाइन का कंटेंट होता है वो डायरिया में बाहर जाता है, और इंटेस्टाइन का जो कंटेंट होता है उसमें ज़्यादातर बाइकार्बोनेट होते हैं। तो अगर किसी को डाइकार्बन, किसी को डायरिया लग रहा है तो बाइकार्बोनेट बॉडी से बाहर जाते हैं, और डायरिया इसीलिए लीड करवाता है एसिडोसिस को, मेटाबॉलिक एसिडोसिस को। जबकि वॉमिटिंग किस चीज़ की, वॉमिटिंग से क्या होता है, वॉमिटिंग से होता है एल्कलोसिस, ठीक है, याद रखिएगा। Question number 93, a nurse is administrating IV fluid to dehydrated infant. Dehydrated infant को नर्स आईवी फ्लूइड दे रही है। What intervention is the most important this time? सबसे इंपॉर्टेंट इंटरवेंशन क्या होता है? एकमात्र आंसर जाएगा कि जिस प्रिस्क्राइब्ड फ्लो रेट में आपको आईवी फ्लूइड देने को बोला गया है उसी फ्लो रेट में आप बच्चे दीजिए, क्योंकि बच्चों में कार्डियक ओवरलोड होने का खतरा काफ़ी ज़्यादा होता है। इसलिए जितना आपको प्रिस्क्राइब किया गया है आईवी फ्लो रेट उतना ही आपको इन्फ्यूज़ करना है, उसी रेट में इन्फ्यूज़ करना है और उतना ही आपको इन्फ्यूज़ करना है, ठीक है। क्योंकि, अ, जो बच्चे होते हैं उनमें इंट्रावास्कुलर कंपार्टमेंट बहुत ही लिमिटेड होता है, जिसकी वजह से लार्ज वॉल्यूम ऑफ फ्लूइड अगर शॉर्ट टाइम में आप डाल दोगे तो बच्चे में कार्डियक ओवरलोड हो सकता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। Next question number 94, a 5 month old infant is brought to the paediatric clinic for a routine monthly examination. What assessment should alert the nurse to notify the health care provider? इनमें से कौन सी चीज़ एबनॉर्मल है? तो टेम्परेचर 99.5 हो सकता है बच्चे, बीपी 75 टू 48 ये न्यूबॉर्न यानी 5 मंथ ओल्ड का ये नॉर्मल बीपी है, हार्ट रेट 100 होना नॉर्मल है, लेकिन रेस्पिरेटरी रेट का 50 होना एबनॉर्मल है बच्चे, तो ये आप डॉक्टर को इन्फॉर्म करोगे, क्योंकि नॉर्मली 30 से 35 हम बोलते हैं रेस्पिरेटरी रेट होती है इन्फेंट की। Respiratory rate average on an average 30 to 35 होती है, ठीक है, और इस बच्चे की 50 है, तो आप समझ जाओगे यानी कि इसको रेस्पिरेट, रेस्पिरेशन से रिलेटेड दिक्कत है, ठीक है, और इसको हो रहा है टेकिपनिया, तो अगर इसको टेकिपनिया हो रहा है तो हमें डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है, तो ऑप्शन नंबर 4। इसके लिए आपको नॉर्मल रेस्पिरेटरी रेट पता होना चाहिए, 30 से 35 होता है, ठीक है, इन्फेंट्स में। Next question number 95, A nurse is reviewing the clinical record of an infant children with cardiac disorder who developed heart failure. एक बच्चा जिसे कार्डियक डिसऑर्डर होता है और हार्ट फेलियर हो जाता है, what does the nurse determine the last sign of heart failure? Heart failure का लास्ट साइन क्या होता है? याद रखना बच्चे, जब हार्ट फेलियर हो जाता है तो उसका लास्ट साइन आता है, उसमें कार्डियक डिकम्पनसेशन आपको देखने को मिलता है, तो उसमें आपको देखने को मिलेगा peripheral oedema. Last sign heart failure का पेरिफेरल एडिमा होता है, हाथ पाँव में पूरी सूजन आ जाती है, वो लास्ट साइन होता है हार्ट फेलियर का, ध्यान रखिएगा। Next Question number 96, what common finding that the nurse identify in most children with symptomatic cardiac malformation. जिन बच्चों में कार्डियक डिफेक्ट होते हैं ना, ठीक है, जिन बच्चों में कार्डियक डिफेक्ट होते हैं उन बच्चों में आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी बच्चे, उनकी जो ग्रोथ होती है वो रिटार्ड हो जाती है, डिलेड फिजिकल ग्रोथ। उनमें आपको फिजिकल ग्रोथ बहुत ज़्यादा डिले दिखेगी कार्डियक डिफेक्ट वाले बच्चों में, कार्डियक डिफेक्ट वाले बच्चों में ये बात ध्यान रखना। तो कार्डियक डिफेक्ट जिन बच्चों को होता है उनमें आपको डिलेड फिजिकल ग्रोथ दिखेगी, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान रखिएगा। Next question number 97, अब 1 year old child has a congenital cardiac malformation, उसको कंजेनाइटल कार्डियक मालफॉर्मेशन है जिसकी वजह से राइट से लेफ्ट शंटिंग हो रहा है ब्लड का हार्ट में। अब बच्चे ये देखिए, ये राइट साइड होता है, यहाँ पर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, और ये लेफ्ट साइड है, यहाँ पर ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। राइट से लेफ्ट की तरफ ब्लड जा रहा है, अगर राइट से लेफ्ट की तरफ ब्लड जा रहा है यानी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किस में मिक्स हो रहा है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड में। तो बताओ क्या बॉडी को उतनी ज़्यादा ऑक्सीजन मिल पाएगी? नहीं, क्योंकि ऑक्सीजनेटेड ब्लड में तो क्या मिक्स हो गया, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो what clinical finding should the nurse expect, क्या क्लिनिकल फाइंडिंग देखने को मिलेंगे? अगर बॉडी को सफिशिएंट अमाउंट में ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो बॉडी क्या करती है, आरबीसी के अमाउंट को बढ़ा देती है। वो क्या करती है, आरबीसी के अमाउंट को बॉडी में बढ़ा देगी ताकि ज़्यादा ऑक्सीजन पहुंचे। जब वो आरबीसी के प्रोडक्शन को बढ़ाती है तो उस व्यक्ति का हिमेटोक्रिट बढ़ जाता है, हिमेटोक्रिट का लेवल बढ़ जाता है। हिमेटोक्रिट क्या होता है, ब्लड में कितना सेल्स हैं, कितनी आरबीसीज हैं, उसी को तो हिमेटोक्रिट कहते हैं। और जब वो ऑक्सीजन को ज़्यादा पहुंचाने के लिए आरबीसी का ज़्यादा निर्माण करता है बॉडी में, तो उस व्यक्ति के हिमेटोक्रिट लेवल आपको बढ़ते हुए नजर आएंगे, एलिवेटेड हिमेटोक्रिट नजर आएगा, जिसमें राइट से लेफ्ट शंटिंग हो रही है ब्लड की, ठीक है। और इसी को पॉलीसाइथीमिया भी कहा जाता है ना बच्चे। जब ऑक्सीजन की कमी की वजह से शरीर आरबीसी के प्रोडक्शन को बढ़ा देती है, इसी को पॉलीसाइथीमिया भी कहा जाता है। ज़्यादातर पहाड़ी लोग जो होते हैं आप देखेंगे, क्योंकि वो पहाड़ में रहते हैं, वहाँ पर ऑक्सीजन कम होती है, तो उनमें आरबीसी ज़्यादा होती है, ठीक है, पॉलीसाइथीमिया की वजह से, इसीलिए उनके गाल काफ़ी लाल लाल आपको नज़र आएंगे। चलिए, तो हिमेटोक्रिट लेवल बढ़ा हुआ नजर आएगा अगर राइट से लेफ्ट शंटिंग हो रही है ब्लड की हार्ट में, क्योंकि आरबीसी का प्रोडक्शन बढ़ गया है। Next question number 98, the parents of a child who is scheduled for open heart surgery, एक बच्चा जिसकी ओपन हार्ट सर्जरी होने वाली है, उसके parents ask the child must be subjected to chest tube after surgery. Surgery के बाद चाइल्ड को चेस्ट ट्यूब लगाई जाएगी। What should the nurse consider before responding in language the parents will understand. क्यों ओपन हार्ट सर्जरी के बाद चेस्ट ट्यूब लगाई जाएगी बच्चों में, तो क्या, अ, उसका, अ, रैशनल नर्स बताएगी। Drainage of air and fluid will be facilitated. तो चेस्ट ट्यूब इसलिए लगाई जाती है ओपन हार्ट सर्जरी के बाद ताकि जो एयर है और फ्लूइड है वो ट्यूब के रास्ते बाहर आ सके, ठीक है। छोटा सा कॉन्सेप्ट है, बस आपको हल्का सा ध्यान रखना है। नेक्स्ट।